सो गाइज आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। यह वीडियो जो कॉस्ट अकाउंटिंग का दूसरा वीडियो है, यानी कि सेकेंड पार्ट होगा। फर्स्ट पार्ट में हमने एक से दस तक ले क्वेश्चंस देखा था जो कि V V I M fill in the blanks था, लेकिन इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एलिमेंट, यानी कि कॉस्ट अकाउंटिंग का एलिमेंट देखेंगे जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे, दे रहा होगा। इस एलिमेंट में हमने दस क्वेश्चंस को रखा है और इस दस क्वेश्चंस में आपको ऑप्शंस बताना है कि कौन सा सही है, और साथ ही हम आपको उसको आंसर भी बताएंगे ताकि आपका एग्जाम्स में जाए एग्जाम देने तो आपको इससे काफ़ी अच्छे नंबर स्कोर होके, क्योंकि इसमें जितने भी हमने क्वेश्चंस को इंक्लूड किया हो टोटल का टोटल वी वी आई है। आप समझ सकते हैं वी वी आई का फुल फॉर्म क्या होता है। तो चलिए गाइज हम वीडियोज को शुरू करते हैं और इस वीडियोज का पहला क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसका पहला क्वेश्चन क्या है। Sunk cost is the cost caused by the complete embodiments of embodiments of dash. तो एम्बोडीमेंट्स ऑफ डैश, तो इसका जो आंसर होगा वो प्लांट होगा। क्या चीज़ होगा? प्लांट। तो एम्बोडीमेंट्स जो होता है वो प्लांट का होता है। कौन? Sunk cost is the cost. Sunk cost जो कॉस्ट होता है वो किसका होता है? एम्बोडीमेंट से प्लांट का होता है, तभी ये जाकर के टोटल का टोटल कंप्लीट होता है, अदरवाइज यह नहीं होता। अगेन अब दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। Own cost is a own cost is a misnomer. Own cost यानी कोई भी मतलब कि प्राइस जब समय कुछ भी कीमत पर अगर कुछ लेते हैं तो वह क्या होता है? मिसनोमर होता है, यानी कि उस नाम का गलत प्रयोग कर कर करके उसे लिया जाता है। मिसनोमर का मतलब ये होता है गलत प्रयोग। मिसनोमर का स्पेलिंग होता है miss N O M E R, misnomer. Misnomer miss होता है नाम का गलत प्रयोग। तीसरे नंबर आप क्वेश्चन से देख सकते हैं कि तीसरे नंबर स्क्रीन पर से dash cost are dash cost are partly fixed and partly variable and partly variables. कौन सा कॉस्ट होता है जो पार्टली फिक्स्ड भी होता है एंड वेरिएबल्स भी होता है? तो इसका आंसर जो होगा वह होगा सेमी वेरिएबल। सेमी वेरिएबल जो कॉस्ट होता है वह पार्टली फिक्स्ड भी होता है और वह पार्टली वेरिएबल्स भी होता है। तो I hope so कि यह इन्फॉर्मेशन एंड यह जो हम क्वेश्चन से बता रहे हैं आपको समझ में आ रहा होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, फिर पढ़ाने के जो तरीका आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं ताकि हम इससे इम्प्रूव कर करके आपको आगे और भी अच्छी तरह से वीडियो बनाकर आपको बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यानी कि चौथे नंबर क्वेश्चन। चौथे नंबर क्वेश्चन में क्या करा है कि total cost is equal to material plus labour is equal to यानी कि प्लस what. तो टोटल कॉस्ट का यह फॉर्मूला है। टोटल कॉस्ट में क्या होता है? Material plus labour plus expense. Expense आपको यह फॉर्मूला आपको याद होगा, एक्सपेंस, या अगर याद नहीं है तो आप याद कर लीजिए। Total cost is equal to क्या होता है? Material plus labour plus expense. अगर यह फॉर्मूला याद है तो आप जा कर के आगे इस पर काम भी कर सकते हैं।
यानी कि क्वेश्चन आए तो उस पर आप सॉल्व कर सकते हैं या फिर प्रैक्टिकल आए तो उसे आप बना सकते हैं। जैसे यानी कि पाँचवें नंबर हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन से देखेंगे। पाँचवें नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे क्या कर रहा है कि पाँचवें नंबर में cost of productions, cost of productions is equal to prime cost plus factory expenses plus what. यहाँ पे आपको बताना है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शंस, ये भी फॉर्मूले हैं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शंस क्या मतलब क्या होता है, कोई भी काम में देखिए कोई भी प्रोडक्ट को बनाने में हमको क्या क्या कॉस्ट आता है। जैसे हमको प्राइम कॉस्ट उसको खरीदने में जो लगा से फैक्ट्री, फैक्ट्री एक्सपेंसेस, फैक्ट्री में जो खर्चे होते हैं से, इसके अलावा जो इसमें खर्च होता है वह ऑफिस एक्सपेंस, ऑफिस में जो एक्सपेंस होता है वह ऑफिस एक्सपेंस। इसके अलावा और इसमें कोई खर्च नहीं होता है। यानी कि प्राइम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शंस का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, prime cost, factory cost plus office expenses, factory expenses plus office expenses. I hope so कि यह आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से यानी छठे नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे क्या कर रहा है, कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड, यह फॉर्मूला है, ये cost, cost of goods sold is equal to cost of productions plus factory expenses, factory expenses और इसके अलावा और क्या, फैक्ट्री एक्सपेंसेस और प्लस क्या, फैक्ट्री एक्सपेंसेस प्लस वाट। तो आपको बताइए कि cost of goods sold is equal to क्या होता है, cost of productions, factory expenses और is equal to closing stock of finished goods. यहाँ पे क्या होगा, क्लोजिंग स्टॉक, यहाँ पे फैक्ट्री एक्सपेंसेस के बाद क्या होगा, closing, closing stocks, stocks of, of factory, closing closing stock, stocks of finished, finished या फिनिश्ड गुड्स, यानी कि जो भी uh, सामान है उसको ख़त्म होने से पहले जो बचता है वही यहाँ पे आप कह सकते हैं क्लोजिंग स्टॉक, आप सिंपल में कह सकते हैं। यहाँ पे सेवेंथ नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, controllable cost is, controllable cost is dash cost, controllable cost is dash cost, या जो होता है वेरिएबल कॉस्ट होता है। कंट्रोलेबल कॉस्ट क्या होता है, वेरिएबल कॉस्ट होता है। तो I hope so कि आपको यह समझ में आ रहा होगा और आप इसे चाहे तो नोट भी कर सकते हैं। अगर आपको यह पीडीएफ में चाहिए तो आप, चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आठवें नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि the cost of researching new product और improvement method is, method improvement method is a dash cost. यहाँ पे देखिए आठवें नंबर क्वेश्चन है the cost of research new products of products और इम्प्रूवमेंट मेथड, मेथड Dash cost, method is dash cost. तो मेथड जो होता है वह रिसर्च कॉस्ट का होता है। कुछ भी प्रोडक्ट आप बना रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो उसको आपको इम्प्रूव करना है या फिर न्यू प्रोडक्ट को मार्केट में लाना है, तो उसके लिए जो आपका रिसर्चिंग का जो पार्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा अहम होता है, क्योंकि बिना रिसर्च के भी अगर आप लाते हैं मार्केट में तो उसका कोई भी वैल्यू नहीं रहता है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे अगले क्वेश्चन देख लेते हैं, यानी कि नौ number question, increase increase in cost due to change in the level level of activities is called dash cost. तो इंक्रीजमेंट कॉस्ट, इसे क्या कहते हैं? इंक्रीजमेंट कॉस्ट कहते हैं, इंक्रीजमेंट कॉस्ट। तो यह बात को आप ध्यान में रख सकते हैं या फिर आप नोट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे आप लास्ट क्वेश्चन, यानी कि इस वीडियो का last question, standard cost is what. Standard cost क्या होता है? तो स्टैंडर्ड कॉस्ट जो होता है प्री डिटरमाइंड होता है। स्टैंडर्ड कॉस्ट कॉस्ट क्या होता है? प्री डिटरमाइंड होता है। तो आई होप सो गाइस कि इसमें जो हम 10 क्वेश्चन आपको बताया है एलिमेंट्स को, ये आपको समझ में आया होगा। और भी इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके फॉलो कर सकते हैं। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और भी इसी तरह के वीडियोज पाने के लिए।